हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम है आप सभी का Stephen Spender की बायोग्राफी आज के इस लेसन में कंप्लीट करेंगे। टोटल 40 पॉइंट्स देखने वाले हैं हम लोग। Works, achievements and important life event और क्या किस और स्पेशल ग्रुप्स हैं जिसमें ये जुड़े हैं। Oxford group, Auden group, thirties group क्या है ये सारे जिससे हमारे Stephen Spender रिलेटेड हैं। First poet, novelist, essayist and journalist. Sir Stephen Harold Spender का फुल नेम है, हैरोल्ड स्पेंडर के फादर का नेम है, तो फुल नेम इनका हो गया sir Stephen Harold Spender. C B E जो कि इनके नाम के साथ आपको मिलेगा यदि आप सर्च करोगे तो वो इसलिए है क्योंकि इनको ये उपाधि दी गई थी C B E mean commander of the order of the British Empire. ठीक है, सी बी ई की उपाधि 1962 में इनको मिला था। इनके अचीवमेंट्स में हम पढ़ेंगे। And social injustice and the class struggle ये इनकी मेन थीम रही जो इस पर ये लिखते थे वर्क्स पे। Born and twenty eight Feb nineteen zero nine Kensington, London, England. English poet हमारे इंग्लैंड के हैं ये। Twenty eight of February nineteen zero nine में इनका जन्म हुआ है। Sixteen of July nineteen ninety five demise मृत्यु हुई है इनकी सेंट जॉन वुड्स प्लेस में, लंदन, इंग्लैंड में हार्ट अटैक से। फादर हैरोल्ड स्पेंडर जो कि जर्नलिस्ट थे, मदर इनकी वायलेट हिल्डा सिस्टर्स, ये जो है एक पेंटर पोइट थी एंड ऑफ जर्मन जूइश थी ये। ठीक है, नेक्स्ट हमारा पॉइंट है he was appointed poet laureate consultant in poetry. Poet laureate consultant appoint किए गए थे पोइट्री में यूएस लाइब्रेरी में ऑफ कांग्रेस इन 1965। देखिए जो पहले वो भी अभी इनके स्कूल एजुकेशन भी पढ़ेंगे, पर ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो जिसके लिए स्पेशली ये जाने जाते हैं, जैसे इनका इनका वर्क है द टेम्पल, इनकी एक ऑटोबायोग्राफी है वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड, ऐसे जो पॉइंट्स हैं जिसके लिए ये सरफेस पे जो हमारे पॉइंट रहना ही है, इसके लिए इनको जाना जाता है। तो वो हम देख रहे थे। अब ये देख लेंगे इनके एजुकेशन, हॉल स्कूल हैमस्टीड में primary education, Gresham school Holt में एज ऑफ थर्टीन के समय ये स्कूल ज्वाइन किया। Then Calcot at school Worthing में ये भी इन्होंने ज्वाइन किया। यूनिवर्सिटी कॉलेज स्कूल है ये, यूनिवर्सिटी कॉलेज स्कूल लंदन में ज्वाइन किया। देन आ जाते हैं ये मेन, अगर आप कहीं भी इनकी बायोग्राफी देखेंगे तो आपको सिर्फ ये लिखा मिलेगा यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड में ये इन्होंने ज्वाइन किया था ग्रेजुएशन डिग्री के लिए, पर हाँ इन्होंने कोई डिग्री नहीं ली थी, इस कंप्लीट नहीं की थी। उधर पे इनको 1973 में he was made an honorary fellow भी इनको बनाया गया था, बट नीचे लिखा है he didn't finish his degree, finish नहीं की थी डिग्री इन्होंने। डब्ल्यू एच ऑडन ज़रूर पढ़ेंगे हम जब इनको पढ़ेंगे क्योंकि ये इनके बेस्ट फ्रेंड थे। His closest friend and the man who had biggest influence on him, इन्हों इनके बहुत अच्छे फ्रेंड थे और ऑडन का इनकी लाइफ पर, इनकी पोइट्री पर, इनके वर्क्स पर काफ़ी इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलता है। और ऑडन ने ही इनको इंट्रोड्यूस कराया था क्रिस्टोफर आइशरवुड से। तो ये दो नाम ऑडन एंड आइशरवुड, क्रिस्टोफर इनके साथ ज़रूर चलते हैं हमारे Stephen Spender के साथ।
Stephen Spender के साथ। एंड स्टूडेंट ये जो है अभी जो इनका मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्क है the temple, जो कि हम आगे पढ़ेंगे इनके वर्क में, तो उन वो जो एक ऑटोबायोग्राफी है ना, सेमी ऑटोबायोग्राफी, वो उस वर्क में भी इन्होंने अपने इन्हीं दोस्तों के बारे में, इनके साथ कैसा टाइम स्पेंड किया था जर्मनी में, वो ही डिस्कस किया है। ठीक है, W H Auden and Christopher Isherwood के साथ कैसा टाइम स्पेंड किया था Stephen Spender ने, तो लिखा भी है इसमें nineteen thirty to nineteen thirty three he spent many months in Germany with the writer Christopher Isherwood. Time थोड़ा चलेगा साथ में, नाइनटीन थर्टीज़ के टाइम मिले थे। He fought in the Spanish civil war. 1930 के टाइम की बात है ये। स्पेनिश सिविल वॉर में भी इन्होंने हिस्सा लिया था। किस वे में लिया था, तो ये गए थे Spain. He went to Spain with the International Brigade to report and observe for Communist Party of Britain. Britain की तरफ से ये स्पेन गए थे इंटरनेशनल ब्रिगेड के साथ रिपोर्ट करने, ऑब्जर्व करने वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी के लिए, कम्युनिस्ट पार्टी को। ठीक है, 1920 to 1930 he associated with other poets and socialist such as W H Auden. इस दौरान ये इन इन पोइट्स से मिले, इन लोगों से मिले, सोशलिस्ट पोइट जैसे कि ये दो नाम तो हमें पता ही है, उसके अलावा Louis MacNeice and C D Lewis. पहले ये तो पढ़ेंगे नाम, पर उनके बाद इनके लोगों के नाम भी इनकी लाइफ में ज़रूर आते हैं हमारे Stephen Spender की लाइफ में। नेक्स्ट पॉइंट है आज का, during World War Second Spender worked for the London Fire Service. ये भी पॉइंट है, इसके लिए भी उन्होंने काम किया वर्ल्ड वार सेकेंड के समय। ये आ जाएगा point, main important point. Horizon magazine, he co founded this magazine with Cyril Connolly. इनके साथ मिलकर इन्होंने इस मैगजीन को फाउंड किया था, स्थापित किया था, and served as its editor from 1939 to 1941। इस ड्यूरेशन में इसके ये बने रहे एडिटर भी हॉरिजॉन, और दूसरी मैगजीन का नाम आता है एनकाउंटर। दो मैगजीन इनके बायोग्राफी में जैसा कि हम पढ़ रहे हैं तो क्वेश्चन बनेंगे यहाँ से, चांस है कौन कनेक्टेड है इस मैगजीन से, हॉरिजॉन से, तो हमारे Stephen Spender. एनकाउंटर मैगजीन का नाम किसके साथ आता है, या फिर इस तरह से क्वेश्चन कैसे भी बन सकता है, आप पॉइंट देखते चलिए। 1953 टू 1966 ये एडिटर रहे एनकाउंटर मैगजीन के, and he served as the consultant in poetry to the Library of Congress. वही जो पोइट लॉरिएट बने थे मैंने स्टार्टिंग में बताया, और अचीवमेंट्स में भी पढ़ेंगे अभी हम इनके ये बात। 1970 to 77 Spender was professor. कई सारे यूएस के यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर रहे, लेक्चर दिए, guest and permanent also. Spender was professor of English at University College London and frequently gave lectures at university in the US. तो ये ठीक है, यूनिवर्सिटी लंदन में तो थे ये lecture of English, professor of English and US में भी थे, यूएस की यूनिवर्सिटीज़ में भी इन्होंने लेक्चर्स दिए। 1983 he was knighted, most important point, knight की उपाधि भी दी गई थी इन्हें, भी नहीं दी गई थी। He was knighted 1983।
ठीक है, जैसे कि इनको बनाया गया था ना सी बी एन का करके, वो वैसे ही ये वाली उपाधि भी थी। अवार्ड्स अचीवमेंट आगे है, इसमें देखते हैं हम लोग, लेकिन हाँ अभी ये टाइमलाइन चल रही है तो उसमें भी आप देखते चलिए। 1983 he was knighted. Oxford poet, ये इंपॉर्टेंट टर्म है इनकी लाइफ का, कौन से ग्रुप से, कौन से एक कॉलोनी से, स्कूल से ये जुड़े थे, तो ये ऑक्सफोर्ड पोइट्स से कनेक्टेड थे, जिसको कि ऑडन सर्किल भी कहते हैं और जिसको थर्टीज़ ग्रुप भी कहते हैं। ये देखा ना नाइनटीन थर्टी, थर्टीज़ ग्रुप भी कहते हैं इस तरह से, इस एक ही ग्रुप को एक ही है। He was a member of the generation of British poets, ये जनरेशन थे, मेंबर्स थे सारे British poets who came to prominence in the nineteen thirty. 1930 के समय ब्रिटेन में जो भी पोइट्स फेमस थे, आपस में जो कि उभरते हुए कलाकार, कवि, पोइट्स, वो सब एक ग्रुप में आ गए। That is they were called Oxford poets who come to prominence in 1930, a group referred as the Oxford poet. कौन कौन था उसमें? Lewis, C Day Lewis, W H Auden, Christopher Isherwood and Stephen Spender. तो यही नाम आपको बार बार मिलेंगे। ये ऑक्सफोर्ड पोइट्स भी कहलाता है, ये ऑडन सर्किल, ऑडन सर्किल क्योंकि ऑडन मेन थे इनमें, तो ऑडन सर्किल भी कहा जाता है। And then also thirties poets भी, थर्टीज़ ग्रुप भी इनको कहा जाता था। He was also member of the Bloomsbury group, in particular Virginia Woolf. ये इंपॉर्टेंट है, जो वर्जीनिया वुल्फ की बायोग्राफी जिन्होंने देखी है वो जान जाएंगे। वर्जीनिया वुल्फ थी मेंबर इस ग्रुप की, उसके भी ये मेंबर थे, ठीक है, हमारे Stephen Spender. In Spender's poem, one can see the same political attitude that Auden and Day Lewis showed in their poems. जो ऑडन और इनकी पोइट्री की खासियत थी वही हम स्पेंडर की पोएम में देख सकते हैं, जो एटीट्यूड है पॉलिटिकल वे में। And sensuous imagery is also the quality of his poems. 1954, accepting the Alliston Chair of Poetry at the University of Cincinnati in 1954. Career की बात चल रही है। 1954 के समय इन्होंने ये वाला भी पोस्ट एक्सेप्ट किया था, Alliston Chair of Poetry at the University, Cincinnati University में इनको मिली थी पोइट्री के पोस्ट पे, ठीक है। 1961 became professor of rhetoric at Gresham College London. तो यहाँ पे प्रोफेसर बने थे, rhetoric professor Gresham College London में 1961 के समय की बात है ये। 1962 Spender was made a C B E, again then same point, C B E बनाया गया था 1962 में। Spender was discovered by T S Eliot, an editor at Faber and Faber in 1933. जो लोग कंटिन्यूसली बायोग्राफीज पढ़ रहे हैं उनको पता है फेवर एंड फेवर क्या है, एक पब्लिशिंग हाउस है जो कि पब्लिश कराता है बुक्स सभी पोइट्स की, राइटर्स की। तो फेवर एंड फेवर में जो एडिटर थे टी एस इलियट, उन्होंने इनको डिस्कवर्ड किया था, यानी कि इनकी जो रचनाएं हैं उसमें पब्लिश कराई थी, जिससे कि ये फेमस हो गए थे, एक बार ऐसे कह सकते हैं। इंपॉर्टेंट वर्क्स पे यहाँ से जैसे कि क्वेश्चन बनेंगे। वर्क्स पोइट्री में स्पिरिचुअल एक्सरसाइज, ये इनके कलेक्शंस ऑफ पोइट्री हैं, पोएम्स नेम नहीं है, कलेक्शन ऑफ पोएम्स हैं, पोएम्स के कलेक्शंस हैं। 1943 में ये प्राइवेटली पब्लिश हुआ था। पोएम्स ऑफ डेडिकेशन 1947, ये सामने पब्लिशिंग ईयर लिखे हैं इनके। The age of being.
कलेक्टेड पोएम्स, ये पूरा नाम है इसका, कलेक्टेड पोएम 1928 टू 1953, ये नाम है पूरा कलेक्शन का। Then ये पब्लिश हुआ था 1955 में। Selected poem 1965, the express 1966 and और भी हैं the express 1966, generous days 1971, selected poem, recent poem, dolphin very important है, डॉल्फिन 1994 में पब्लिश हुआ था ये, एंड 20 पोएम्स 1930। नाइन एक्सपेरिमेंट ये इंपॉर्टेंट है, प्राइवेटली पब्लिश हुए थे। ये ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ये चलो ठीक है, ये सारे हमारे स्पेंडर के हैं, इनमें से कौन सा पब्लिकली और कौन सा प्राइवेटली पब्लिश हुआ था। तो नाइन एक्सपेरिमेंट और स्टार्टिंग में जो था स्पिरिचुअल एक्सरसाइज, वो ड्रामा वर्क्स पे इनके देख लेते हैं। ट्रायल ऑफ अ जज 1938 में पब्लिश हुआ ये वर्क इनका, एंड रासप्यूटिन्स एंड 1958 में। ये इंपॉर्टेंट है। The Oedipus trilogy 1985 में ये पब्लिश हुआ है इनका drama work. Novel and short story collection में the temple important है, इसी के लिए तो पढ़ रहे हैं इनको हम। The temple written 1929 में लिखा था इन्होंने ये, लेकिन देखिए पब्लिश कितना लेट हुआ था 1988 में, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट बहुत बन जाता है। ऑटोबायो सेमी ऑटोबायोग्राफी भी कहते हैं इसको, ऑटोबायोग्राफी भी कहते हैं। और इनके जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ इनकी लाइफ की जर्नी रही एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन की, वो इसमें इन्होंने बताया है, पूरी लाइफ नहीं बताई, इसीलिए इसको ऑटोबायोग्राफी भी कहते नहीं है, जल्दी से सेमी ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। The burning cactus short story collection है, 1936 में पब्लिश हुआ था यह। Backward sun 1940, engaged in writing 1958। Works पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, लाइफ से तो बनते ही हैं। मेमोयर भी इन्होंने लिखा था, मेमोयर कह लो, ऑटोबायोग्राफी भी कह सकते हैं इसको। World within world 1951, most important, 1951 publish हुआ था वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड, जिसके लिए ये बहुत ज़्यादा, जैसे कि the temple है, उसके बाद इनका ये वर्क ज़्यादा कंसिडर किया जाता है स्टूडेंट्स। मेमोयर में वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड, मेमोयर इसलिए कह रहे हैं कि भाई इसमें इन्होंने यादें लिखी हैं, अपनी मेमोरीज कलेक्ट की है। Autobiography is a recreation of much of the political and social atmosphere of the 1930 के समय का जो पॉलिटिकल एंड सोशल एटमॉस्फेयर था उसमें उन्होंने बताया है। लेटर्स एंड जर्नल्स भी इनके, जैसे कि इन्होंने क्रिस्टोफर को जो लेटर लिखे थे वो 1980 में, journals normal 1985 and new selected journals 1939 to 1995 के समय इनके ये पब्लिश हुए। ऐसे वर्क और ट्रैवल बुक, तो the God that failed 1949, the destructive element 1935 में पब्लिश हुआ है ये, forward and liberalism 1937, life and the poet, ये सारे यूनिक ही हैं, जिसमें से ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, life and the poet, European witness, poetry since 1939, ये इसका पूरा नाम है, पोइट्री सिंस 1939, पब्लिश हुआ है 1946 में। लर्निंग लाफ्टर 1952 में इनका ये आया है ऐसे work. Then creative element, making of a poem, struggle of the modern, the year of the young rebel, Love hate relations, the thirties and after. तो ये सारे वर्क्स हमारे Stephen Spender के हैं। ये कुछ मिक्स वर्क हैं इनके, जैसे कि पोएम्स ऑफ कलेक्शन पोएम के कलेक्शन तो पब्लिश हुए हैं, पर उसमें कुछ पोएम्स ऐसी हैं जो ज़्यादा फेमस हैं। तो वियना जो कि लॉन्ग पोएम है, about socialist Austrian socialist liberalism के बारे में है। ट्रायल ऑफ अ जज, ये इनका बताया था पीछे भी मैंने, लेकिन ये स्पेशल है। देखिए क्या है, ये वर्ड्स में लिखा गया इनका drama anti fascist. My parents, ये पोएम है बच्चों की बुक्स में कंसीडर की गई है, सी बी एस ई के जो सिलेबस होते हैं। The shapes of death, express, the express, seascape and elementary school in slum, ये भी सिलेबस में है। Ruins and visions, the truly great, Spender wrote China diary, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन्होंने एक चाइना डायरी करके लिखा था विथ डेविड हॉकने इन 1982। तो ये इन्होंने कोलैबोरेशन में लिखा था, इंडिविजुअल इनका वर्क नहीं है चाइना डायरी। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है किसके साथ लिखा था कोलैबोरेशन में, डेविड हॉकने के साथ, है ना। या फिर कौन सा इनमें से वर्क है जो इन्होंने केवल इनके द्वारा लिखा नहीं है कि इनके साथ किसी और ने भी लिखा था, तो वो चाइना डायरी है। इस तरह से क्वेश्चन हमारे बन सकते हैं। Stephen Spender memorial trust भी फाउंड किया गया था इनकी याद में। उन्नीस सौ संतानवे में एक मेमोरियल ट्रस्ट बनाया गया जिसमें कि नए पोइट्स को एंड राइटर्स को एनकरेज किया जाता है एंड पुरस्कार भी दिए जाते हैं इनके नाम पे। He felt close to the Jewish people, Jewish people के साथ इनका क्लोज रिलेशनशिप ये फेल फील करते थे क्योंकि इनकी मदर जो थी वो हाफ ज्यूविश थी। मदर थी इनकी वायलेट हिल्डा, जो जिनके फादर थे जर्मन ज्यू और उनकी मदर थी जर्मन कैथोलिक। तो यहाँ से इनका कनेक्शन था ज्यूविश का, इस वजह से ये ज्यूविश को ज़्यादा उनसे क्लोज फील करते थे ज्यूविश पीपल से। मैरिज इनकी देखी रही हम लोगों ने, अब देख लेते हैं। आइनेस मैरिया पर 1936 से 1939 चला। उसके बाद दूसरी मैरिज इनकी नताशा लिटविन 1941, जो कि पियानिस्ट थी। Next point, I think continually of those who were truly great. ये कोटेशंस है इनकी वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड के, ठीक है। I think continuously of those who were truly great, important है ये। एक और कोटेशन है इनकी, all that you can imagine you already know. इनके इंपॉर्टेंट कोटेशंस हो गए इस वर्क की। अचीवमेंट्स एक पेज पे हम दोबारा देख लेंगे, सारे हमने पीछे भी पढ़ लिए पर एक बार एक जगह। Appointed seventeenth poet laureate consultant in poetry to the US Library of Congress. तो कांग्रेस यूएस लाइब्रेरी के ये सेवनटीन्थ पोइट लॉरियट कंसल्टेंट ये अपॉइंट किए गए थे पोइट्री के तहत 1965 में। इनको ये सी बी ई मिला था, commander of the order of the British Empire. 1962 में ये इनको उपाधि दी गई थी क्वींस बर्थडे ऑनर, जो क्वीन का बर्थडे था उसके सम्मान में। नाइट की उपाधि 1983 सेम क्वींस बर्थडे ऑनर में मिला था इनको। 1995 में इनको मिला था गोल्डन पेन अवार्ड। तो इनके अचीवमेंट्स हमने देखे यहाँ पर। इनकी डेथ के बारे में डिटेल से देख लेते हैं। On July 16 1995 Spender dead of a heart attack in Westminster London. Age इनकी थी 86। He was buried in the graveyard of Saint Mary on Paddington. ये थोड़ा याद रख लेंगे, इनका जो अंतिम संस्कार जैसे कि किया गया ग्रीन चर्च इन लंदन में हुआ था स्टूडेंट्स। एंड इनका जो वर्क है द टेंपल और एक और जो है वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड, उसके कुछ पॉइंट्स अलग से लिख लिए मैंने ताकि इंपॉर्टेंट है तो इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। नोवेल फिक्शन है, ये नोवेल है, फिक्शन में आता है, सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नोवेल भी कहते हैं। रिफर्ड एज बिल्डंग्सरोमन, देखिए ये इंपॉर्टेंट टर्म है, लिटरेरी का जेनर है, लिटरेरी टर्म है ये वाली। इस ये जो नॉवल तो इसको कह रहे हैं, लेकिन इसको ये भी बोल रहे हैं बिल्डंग्सरोमन। क्यों कह रहे हैं, ये क्या है ये बिल्डंग्सरोमन? ये एक लिटरेरी जेनर है और ये वो जेनर है जो कि फोकस करता है साइकोलॉजिकली एंड मोरल ग्रोथ होती है जो कि प्रोटोगोनिस्ट की, प्रोटोगोनिस्ट यानी कि जो नायक है हमारा नॉवल का जो हीरो है, प्रोटोगोनिस्ट है, उसकी साइकोलॉजिकल एंड जो मोरल ग्रोथ है फ्रॉम यूथ टू एडल्टहुड, ठीक है, यूथ से लेकर एडल्टहुड तक के समय की जो यू ग्रोथ होती है वो जो उस कहानी ऐसे बताते हैं उसको ऐसा बोलते हैं बिल्डंग्सरोमन। ये एक लिटरेरी जैनर है, तो टेंपल को भी ये बोला गया है। मैंने बताया भी आपको इनके दोस्तों के साथ जो इनकी जर्नी रही वो इन्होंने डिस्कस करी है इसमें, ठीक है। कैरेक्टर जो इसमें रहे पॉल स्कॉनर, साइमन विलमोट, जैसे कि इनके फ्रेंड थे Auden and Isherwood, Christopher Isherwood और ये खुद, तो इन्होंने उनके नाम को दूसरे नाम दिया गया, एज इट इज़ नेम तो लेते नहीं है। 1929 में रिटर्न लिखा था, लेकिन पब्लिश 1988 में हुआ था। फेवर एंड फेवर के द्वारा ही पब्लिश कराया गया था ये। Based on his time spend in Germany, जो इन्होंने जर्मनी में टाइम स्पेंड किया था अपने दो विथ आइशरवुड एंड ऑडन के साथ, उस पर ये बेस्ड है, ठीक है। तो ये सेमी ऑटोबायोग्राफी, क्योंकि पूरा तो लाइफ नहीं लिखी है ना, केवल वो पर्टिकुलर टाइम लिखा है अपने दोस्तों के साथ का, तो ये वाला टर्म याद रखिएगा। अलग से भी लिटरेरी टर्म जैसा कि हम पढ़ते हैं तो आपको ये ईजी रहेगा याद करने में। नेक्स्ट है world within world biography, genre इसका क्या है, बायोग्राफी है। ओरिजिनली पब्लिश्ड हुआ था 1951 में। जॉन बेले ने इस बारे, इसके वर्क के बारे में क्या बोला है तारीफ करते हुए, the best autobiography in English written in the twenty twenty century. ये सबसे बेस्ट ऑटोबायोग्राफी है जो कि इन्होंने लिखी है। ऑटोबायोग्राफी ऐड कर लीजिएगा यहाँ पे। ये इनकी जर्नी है, इसमें इन्होंने जो लिखा है 1928 से लेकर 1939 तक की जो इनकी लाइफ है वो इन्होंने डिस्कस करी है इस अपने इस वर्क में। तो स्टूडेंट्स आज के इस लेसन में टोटल 41 पॉइंट्स हो गए हमारे। Stephen Spender इंपॉर्टेंट है और कहीं मिल नहीं रहे हैं ये बच्चों को कहीं भी, इनकी डिटेल्स किसी भी बुक में भी मुझे भी नहीं मिली पर्सनली, मैंने काफ़ी इसको मुझे हार्ड वर्क लग गया। Thank you so much for watching this lesson. खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए। जय हिंद।